देल कार्नेगी की किताब How to Win Friends and Influence People किसी ने ठीक ही कहा है किसी भी इंसान को प्रभावित करके उनसे काम निकलवाना एक कला होती है और इस किताब में दिये गए उसूलों की मदद से आप इसी कला को सीखेंगे इन उसूलों को जानकर ना सिर्फ आप अपना आत्मविश्वास बढ़ा सकते हैं बलकि लोगों को सकारात्मक तरीके से प्रभावित करने का तरीका भी सीख सकते हैं फिर चाहे आप एक विध्यारती हो, एक व्यापारी हो या फिर आप अपने दोस्तों के बीच मशूर होना चाहते हो थोड़ा सा समय देकर इन उसूलों का अभ्यास करते ही आप अपने आसपास के लोगों से अपना कोई भी काम आसानी से करवा सकते हैं तो चलिए सबसे पहले उन fundamental techniques की बात करते हैं जिनसे कि आप लोगों को आसानी से अपने वश में कर सकते हैं पहला उसूल डोंट क्रिटिसाइज, कंडेम और कंप्लेन यानि लोगों की कडवे शब्दों में आलोचना, निंदा और शिकायत ना करें पहला उसूल हमसे ये कहता है कि किसी भी व्यक्ति की आलोचना या निंदा करने से पहले हम उस व्यक्ति को समझने की कोशिश करें कि वो व्यक्ति इस तरीके से बरताव क्यों करता है और इसके पीछे की वज़े क्या है सच मानिये ये आलोचना और निंदा करने से जादा फायदे मंद होगा क्योंकि ऐसा करने से उस विक्ति के साथ-साथ हम में भी सहनशिल होने के भाव जागरत होते हैं इस उसूल को खुद महान अबराहम लिंकन ने भी अपनाया था एक बार उन्होंने अपना अनुभव बाटते हुए कहा कि मैं पहले अपने विरोधियों की आम रूप से खूब आलोचना किया करता था लेकिन एक बार एक विरोधी ने उनकी आलोचना से परिशान होकर उन्हें तलवार से मारने की धमकी दे डाली जिसके बाद से ही अबराहम लिंकन डर गए और उन्होंने किसी की भी सीधे तोर पर आलोचना करना छोड़ दिया इतना ही नहीं लिंकन खुद ये बात बताते हैं कि वो दूसरों को भी यही सला देने लगे कि सीधे तोर पर आलोचना करना नुकसान दायक हो सकता है इसलिए हमेशा हमें सही ढंक से पेश आना चाहिए दूसरा उसूल यानि पूरी इमानदारी और अच्छी नियत के साथ सामने वाले की प्रशंसा करे ये कैसा भी तरीका है जिसमें की हम किसी भी इंसान से कुछ भी करवा सकते हैं और दूसरा उसूल यही सिखाता है कि किस तरीके से हम ऐसा करने में काम्याब हो सकते हैं अगर हम तहे दिल से और पूरी इमानदारी के साथ किसी व्यक्ती की प्रशंसा करते हैं तो इसकी चाप उस व्यक्ति के दिलो दिमाग से जिन्दगी भर नहीं छूटती। वो हमेशा आपके इस प्रशंसा को संजोए रखता है और ऐसे में अलाजमी हो जाता है कि वो आपकी कही हुई बात को माने और आपको पसंद करे। उधारन के लिए एक construction site के manager को बहुत बड़ी दिक्कत का सामना तब करना पड़ा जब मजदूर उनके सामने तो उनकी बात मानकर safety head gear यानि की helmet पहन लेते थे लेकिन उनके जाते ही वो उस helmet को निकाल देते तो ऐसे में उस manager ने एक अलग ही तरीका अपनाया उन्होंने इस बार बड़े ही प्यार से मजदूरों से कहा कि क्या उन्हें helmet अच्छे नहीं लग रहे हैं या फिर इनकी fitting खराब है अगर ऐसा नहीं है तो उन्हें ये helmets पहनने चाहिए क्योंकि ये उनकी सुरक्षा के लिए ही तो बने हैं वो नहीं चाते कि उनके कीमती मजदूरों को चोट ल यानि लोगों को सकारात्मक रूप से प्रेवित या प्रोचाहित करना इसका बड़ा साधारन सा उधारन है जब आपके पास एक बहुत ही जबरदस्त आइडिया है तो लोगों को ये कभी ना सोचने दे कि वो आइडिया आपका है बलकि उसको बड़ी ही समझदारी से विज्ञानिक सोच का हम बड़ी आसानी से अपनी प्रोफेशनल जिंदगी में इस्तेमाल कर सकते हैं लेखक डेल कार्णीगी अपना ही एक अनुभव बाढ़ते हुए बताते हैं एक बार ब्रुक्लिन इंस्टिटूट आफ आर्ट्स एंड साइंस में वो विध्यारतियों के लिए ना बड़े ही सफल लेखकों को गेस्ट लेक्चर के लिए बुलाना चाते थे पर समस्या ये थी कि सभी लेखक बहुत व्यस्त थे इसलिए डेल ने लगभख 150 विध्यारतियों के साथ मिलकर एक खत लिखा और इन लेखकों को भेज दिया अब इस खत को पढ़ते ह कि ये सभी व्यस्त लेखक अपने अपने देश को छोड़कर बुकलिन में भाशन देने के लिए पहुँच गए थे तो सवाल ये है कि आखिर उस खत में ऐसा क्या लिखाता तो बात ऐसी है कि दरसल डेल ने इसी उसूल का फायदा उठाया उस खत पर सभी 150 विध्यारतियो उने दस्तकत किये थे और उन लेखकों से विन्ती की कि अगर उनके जैसा महान लेखक अपना समय निकाल कर उन्हें सिखाएंगे तो ये उन विध्यारतियों के लिए बड़े गर्व की बात होगी भई ऐसा खत पढ़कर तो कोई भी पिघल जाए तो ये थी अपने आसपास के लोगों को वश्मे करने की कुछ तरकीबे अब हम भी उम्मीद करते हैं कि आप भी लोगों से डील करने वाली अपनी सोशल स्किल को मजबूत बना लेंगे वैसे ये बात तो आप भी मानेंगे कि कोई भी इंसान उस व्यक्ति का ही काम करता है या उस व्यक्ति की ही बात म यानि सही मायनों में लोगों में अपनी दिल्चस्पी दिखाना अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको पसंद करें और अगर आप सची दोस्ती कायम करना चाहते हैं तो इस उसूल को हमेशा ध्यान में रखिए अगर हम किसी के सचे दोस्त बनना चाहते हैं तो हमें पूरी आती समय में उसी की मात्र भाशा में बात करते हैं तो वो व्यक्ति हमें जादा पसंद करता है अब इससे हमारा मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि आप लोगों की हां में हां मिलाए उधारण के लिए किसी भी सफल बिजनस इंटर्व्यू का राज आखिर क्या हो सकता है सोचि एक्चुली हॉवर्ड के भूतपूर्व प्रेसिडेंट डबल्यू एलियट के अनुसार सफल बिजनस इंटर्व्यू के पीछे कोई बड़ा राज नहीं है बस यहां आपको एक ही चीज़ करनी होती है और वो है सामने वाले इंसान को काफी बारी की से सुनना उनमें पूर्ण होता है चाहे वो किसी भी भाशा में लिया जाए हर इंसान के लिए उसका अपना नाम सबसे ज़्यादा जरूरी होता है वरना ऐसे थोड़ी ना हर कोई अपना नाम रोशन करना चाता है प्रसिद्ध लेखक शेक्सपीर ने बखू भी कहा है वाट्स इन नेम यान अगर हम किसी इनसान को उसके नाम से बुलाए तो ये ज़्यादा कारगर साबित होता है और ये उसूल आप अपने से नीचे तबके के साथ आजमा कर देख सकते हैं जिसे की ड्राइवर, वेटर या चपरासी अपना नाम सुनना हर किसी को पसंद होता है तीसरा उसूल दू इससे आप दोनों की बाते और भी जादा मज़िदार हो जाएगी और काफी देर तक चलेगी जैसे हम अगर किसी इनसान से पहली बार मिलते हैं और सिर्फ अपने बारे में ही बाते करते जाते हैं तो इससे उस इनसान की रुची धीरे-धीरे कम होती हुई नजर आईगी ल सपताहंत बिताया करते थे एक शाम एक मध्य उम्रे के व्यक्ति उनकी आंटी से मिलने पहुँचे और कुछ समय उनकी आंटी के साथ बिताने के बाद उन्होंने अपना सारा अध्यान नन्हे विलियम पर लगाया उस वक्त उन्हें बोट्स में काफी दिल्चस्पी थी इस आदमी तो न्योंक में एक वकील थे और उन्हें दरसल बोट्स में कोई भी रुची नहीं थी वो तो सिर्फ तुमसे बाते करना चाह रहे थे और तुम्हारी बाते वो इसलिए इतनी दिल्चस्पी से सुन रहे थे क्योंकि वो एक बहुत ही भले आदमी थे चौथा उसूल लोगों को एहमियत दीजिए और उन्हें महसूस कराईए कि वो खास है जैसा कि हमने तीसरे उसूल में बताया कि दूसरे इंसान की रुची जागरत करना बहुत ज़रूरी होता है और यह मुम्किन हो पाता है उस इंसान की रुची के बारे में बाते करने से और अब इस उसूल से हमें यह पता चलता है कि उस इंसान को खास साबित करना भी उतना ही ज़रूरी है यह बहुत ज़रूरी है कि हमारी बातों से दूसरे इंसान को यह लगने लगे कि वो हमारे लिए बहुत माइने रखता है इस से आपके और उस इंसान के बीच के रिश् अगर इस स्थती में डेविट बाकी लोगों की तरह ट्राफिक पुलिस को एक रूखा जवाब देते तो वो फस जाते लेकिन डेविट ने बड़ी ही समझदारी और इमानदारी से अपनी गलती मानी और साथ ही साथ ये भी कह दिया कि मुझे माफ कर दीजिये सर मैं जानता मावजूद मैंने गलत मोड लिया जो भी जुर्माना है मैं भढ़ने के लिए तैयार हूँ अपना फर्ज निभाने के लिए आपका बहुत शुक्रिया देश को आप जैसे पुलिस ऑफिसर्स की ही जरूरत है अब ये सुनते ही मानो पुलिस ऑफिसर के कानों में डेविट उन्होंने ना सर्फ डेविट को माफ किया बलकि उनका लाइसेंस लोटा करके शराबी दोस्तों को सही सलामत घर पहुँचाने की जिम्मेदारी पर शाबासी भी दी और वहां से बिना जुर्माने के ही उन्हें जाने दिया भाई वा डेविट तो देखा दोस्तों इन सभी उसूलों को अब आप अच्छी तरीके से जान चुके होंगे तो इनका अभ्यास कीजिए और देखिए कि किस तरीके से आपके असपास के लोग आपको पसंद करने लगेंगे आगे बात करते हैं how to win people to your way of thinking यानि कि लोगों को वश्मे करने और लोगों का पसंदिदा बनने के बाद अब हम जानेंगे कि अपनी सोच से लोगों को कैसी जीता जा सकता है पहला उसूल एक जबरदस्त बहस को एक ही तरीके से जीता जा सकता है और वो है उसकी उपेक्षा करके जी हां आखिरकार हम इस निश्चे पर आ चुके हैं कि दुनिया में किसी भी बहस का सबसे बढ़िया नतीजा पाने के लिए क्या करना चाहिए और वो है उस बहस को टाल देना किसी भी बहस को उसी तरह टाल देना चाहिए जिस तरह हम किसी नशेडिया शराबी को टाल देते हैं क्योंकि आम तोर पर कोई भी बहस एक ही नोट पर खत्म होती है और वो है ऐस हहमती क् नौ लोग बहस के बाद इस बात पर और भी ज़ादा यकीन करने लगते हैं कि उनका मानना और उनकी सोच सही है और इससे आपस में और भी ज़ादा मतबेद पैदा हो जाते हैं इसे लिए बहतर तो यही है कि इससे बचा जाए दूसरा उसूल दूसरों की सलहा की इज़त जीए ये कभी ना कहे कि तुम गलत हो क्योंकि हम किसी की बुराई सीधे सीधे नहीं कर सकते ऐसा करने से हम किसी को अपना दुश्मन खुद बना सकते हैं क्योंकि बहुत कम लोग ऐसे हैं जो कि अपनी बुराई सुनना पसंद करते हैं किसी को ये कहना कि वो गलत है उसे तो आप अपने सिस्टम को किस तरीके से पेश करेंगे जादातर लोग ये बताते हैं कि करंट सिस्टम में कहां खामिया है और फिर अपने नए आइडिया को डिफेंड या प्रमोट करने में जुट जाते हैं लेकिन ये एक गलत रास्ता है मिटिंग में सबसे पहले ये पूछना जादा बहतर रहेगा कि सभी के मताबिक ओन्गोइंग सिस्टम में क्या-क्या दिक्कते हैं फिर अपने आइडियास को सामने रखते हुए उनके विचार जानिये इस तरीके से ना सर्फ आपके आइडिया को स्विकार किया जाएगा बलकि उसमें सभी काफी दिल्चस्पी भी लेंगे तीसरा उसूल अगर आप गलत है तो तुरंत ही अपनी गलती को मानकर माफी मांग लेना आपके लिए फायदे मन रहेगा जब हम किसी बात में सही होते हैं तो हमारे अंदर एक अलगी आत्मविश्वास होता है जो हमारी बातों में और हमारे स्वभाव में साफ साफ देखा जा सकता है लेकिन जब हम किसी बात में गलत होते हैं तो हमारा आत्मविश्वास गिर जाता है और साथ ही हम अपना बचाव करने की भी कोशिश करते हैं लेकिन हमें ये उसूल ध्यान में रखना होगा कि जब कभी भी हम गलत होते हैं तो हमें तुरंत ही उसे स्वीकार कर लेना चाहिए ये बात हमारे पुरवज हमेशा से ही कहते आ रहे हैं कि अपनी गलती मानने से कोई भी छोटा नहीं होता और ये बात हमें ये उसूल भी सिखाती है कि हमें अपनी गलती को सुईकार कर लेना चाहिए क्योंकि गलती करने के बाद उसका बचाव करने से ज़ादा फायदे मंद तो ये है कि अपनी गलती को मुस्कुराहट के साथ मान लेना इसका सीधा उधारन लेखक डेल कार्णीगी ने अपनी निजी जिन्दगी में हुए वाकिये को बाटते हुए इस किताब में बताया है डेल ने बताया कि वो अपने पालतु कुत्ते को घुमाने जंगल में ले जाते थे क्योंकि जंगल के आसपास कोई भी नहीं होता था इसी लिए वो उसे जंजीर से नहीं बानते थे लेकिन एक दिन एक पुलिस इंस्पेक्टर ने उन्हें इस तरीके से देख लिया और लिकक को जम कर डाट लगाई साथ ही साथ ये भी कह दिया कि अगली बार अगर उन्होंने उनके पालतु कुत्ते को खुले आम देखा तो वे उन्हें अदालत में ले जाएंगे अब कुछ दिनों तक तो डेल कार्णीगी ने पुलिसमेन की बात मानकर अपने पालतु कुत्ते को जंजीर से बांध कर रखा ताकि आसपास के लोग और बाकी चोटे जानवर सुरक्षित रहे लेकिन एक दिन फिर से डेल ने अपने कुत्ते को अपनी जंजीर से नहीं बांधा और इस बार दुबारा उसी इंस्पेक्टर ने डेल को देख लिया लेकिन इससे पहले की इंस्पेक्टर कुछ बोल पाते लेकर डेल ने खुद ही अपनी गलती मानते हुए उनसे कह दिया कि माफ कीजिए मैंने दुबारा आपकी बात नहीं मानी मैं कितना गैर जम्मेदार हूँ बस ये सुनते ही पुलिस ओफिसर पिघल गया उन्होंने कहा अरे कोई बात नहीं इतने प्यारे कुट्टे को बांधने का आखिर किसका मन करेगा लेकिन फिर भी डैल अपनी गलती के लिए माफी माँग रहे थे और पुलिस ओफिसर ने उन्हें माफ कर दिया वो भी बिना कुछ कहे तो देखा दोस्तों, डेल की यही बात हमें सिखाती है कि अपनी गलती मान लेने से मसला आसान हो जाता है और हमें जादा तकलिफ का सामना नहीं करना पड़ता चौथा उसूल, सामने वाले व्यक्ति की सोच को समझे कई बार हमारी नजरों में एक इनसान काफी गलत होता है, लेकिन हमारी सोच से ठीक परे, उस इनसान के मन में ये भाव होते हैं कि वो बिल्कुल सही है बस यही होती है अपनी अपनी सोच, जो जरूरी नहीं कि हम सबकी एक जैसी हो हमें अपने आपको उनकी जगे पर रख कर सोचनी की कोशिश करनी चाहिए तबी हम उन्हें बहतर तरीके से समझने में काम्याब हो पाएंगे और शायद इस कहानी से आप इस उसूल को थोड़ा बहतर समझ पाएंगे श्रीमान कार्टर अपनी पतनी को हमेशे एक बात के लिए ताने कसते थे कि आखिर वो सारा समय बगीचे में पौधों को सवारने में क्यों बिताती है श्रीमान कार्टर की बातों से परिशान होने के बाद भी श्रीमती कार्टर उन्हें कुछ नहीं कहती लेकिन एक लंबे समय के बाद सोच विचार करके आखिरकार श्री कार्टर को अपनी गलती का एहसास हुआ उन्हें पता चला कि उनकी पतनी को बागवानी करना कितना पसंद था और इसलिए उन्हीं की वज़े से श्रीमान कार्टर का बगीचा सबसे बढ़िया था और अपनी जिंदिगी बहतर बनाई पांचवा उसूल हमेशा एक अच्छे और नेक कारण को ध्यान में रखे आम तोर पर लोग दो तरीके से प्रतिक्रिया देते हैं एक वो जो उनका मन कहता है और दूसरा वो जो उन्हें ठीक लगता है तो इन दोनों ही बातों में फर्क है लोगों का उस रास्ते को चुनना जादा असान होता है जो उन्हें सही लगे लेकिन असलियत में एक अच्छा इंसान हमेशा इस बात का खयाल रखता है कि उसके किसी भी बरताव से लोगों पर क्या असर होगा यानि वो अपने इस महान लक्षे को कभी नहीं भूलता और यही बात जाहिर तोर पर उसके लिए फाइदे मंद होती है आगे है छटा उसूल अपने सभी आइडियास को बड़े ही जबरदस्त तरीके से पेश कीजिए जी हाँ, कईबर सिर्फ सच कहना ही काफी नहीं होता आपको सच के साथ थोड़ा बहुत मसाला भी लगाना होता है और अपने सच को या अपनी सोच को और भी जादा मज़िदार बराना पड़ता है आपको किसी शो मैन की तरब बड़े ही नाट की धंक से अपने आपको पेश करना होता है उसके बाद ही आप ध्यान आकरशित कर सकते हैं कई बार हम कुछ बातों को समझाने के लिए अलग-लग तरह की रणनीती अपनाते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि साफ लवजों में कहना काफी नहीं होगा जैसे हम फिल्मों में देखते हैं कोई कितनी भी साधारंची सची कहानी क्यों ना हो लेकिन फिल्मकार को से अपने दर्शक तक पहुँचाने के लिए नाट की रूप अपनाना पड़ता है ठीक उसी तरीके से हमें अपनी सोच को नाट की रूप देना जरूरी हो जाता है तो ऐसा ही कुछ किया इंडियाना की कैथरिन विल्यम ने जिने अपनी नौकरी में कुछ दिक्कते हो रही थी और वो ये समस्य अपने बॉस के साथ बाटना चाह रही थी लेकिन ऐसा नहीं हो पाया उनके बॉस अपनी व्यस्त दिन्चरिया की वज़े से उनसे अपनी मीटिंग को टाल रहे थे और ना ही उनकी सेकरेटरी ठीक तरीके से जवाब दे रही थी तो एक हफता यूँ ही बीतने वाला था और कैथरीन को जवाब चाहिए था तो आखिरकार उन्होंने अपने बॉस को एक नोट लिखा जिसके अंदर एक आपचार एक पत्र भी था मैं जानती हूँ कि आप कितने व्यस्त होंगे अपने शिडूल की वज़े से लेकिन कृपया आप मुझे इस फॉर्म में दो रिक्तिस्थानों को भर कर मुझे दे दीजिए पहला तो ये कि आप मुझे किस तारीक पर मिल रहे हैं और दूसरा ये कि आप मुझे अपना कितना समय देंगे बस ये देखते ही कैथरीन के बॉस प्रभावित हुए और उन्होंने कैथरीन के साथ तुरंत ही मिटिंग की जसके बाद आखिरकार उनकी समस्या दूर हुई आगे है आठवा उसूल लोगों को सकारात्मक रूप से चैलेंज करे ताकि वो अपना बहतरीन कर पाए एक बहुत बड़े बिहेवरियल साइंटिस्ट फ्रेडरिक ने अपने सालों की रिसर्च से ये जानने की कोशिश की है कि एक छोटे से कार खाने में काम करने वाले मजदूर से लेकर बड़ी कंपनी के सीनियर इग्जेकिटिव तक के लिए मोटिवेटिंग फैक्टर क्या होता है फ्रेडरिक ने हजारों मजदूरों से ये जानने की कोशिश की कि उन्हें प्रुचाहन कहां से मिलता है जिसमें उन्होंने तीन चीजों का जिक्र भी किया तनख्वा, आराम दायक काम करने की जगे या फिर कुछ और जब इस रिसर्च के परिड़ाम सामने आये तो वो फ्रेडरिक को चौकाने वाले थे क्योंकि परिड़ाम ही कुछ ऐसे थे दिरसल लोगों को सबसे ज़ादा खुद उनके काम उने ही प्रचाहित किया था जिससे ये साफ हो गया था कि ज़ादा तनख्वा और अच्छी वोकिंग एंवाइर्मेंट से ज़ादा लोगों को उनके काम ने प्रभावित किया था इससे ये साफ होता है कि अगर किसी का काम ही मज़ेदार हो और डुची कर हो तो लोग और भी मन लगा कर काम करते हैं और उन्हें किसी और चीज़ की जरूरत नहीं बढ़ती प्रोचाहित होने के लिए और साथी साथ अपने आपको और ज़्यादा निखारने के लिए लोग खुद महनत करते हैं ताकि वो मोकाबले में भी बने रहे और अपने आपको और निखार सके क्यूंकि जहां बात चैलेंज की आती है तो लोग चैलेंज में बने रहने को और अपने आपको साबित करने के लिए जी जान से महनत करते हैं तो एक लेडर बनना एक बहुत बड़ी खासियत होती है, जिसकी समझ की हर व्यक्ति को जरूरत है, तो चलिए, जानते हैं कि लोगों को बिना भढ़काए या नारास किये, हम किस तरीके से बदल सकते हैं, पहला उसूल, पूरी इमानदारी के साथ लोगों की तारीफ करें, तारीफ और प्रशंसा के साथ अगर हम इंसान के बरताव में अलग ही चमक देखते हैं, जैसे कि हम अपने ऑफिस में सुबह-सुबह जाते हैं, और अपने सहकर्मियों से मिलते हैं, और अगर उनके साथ बड़ी ही गर्मजोशी के साथ मिलते हैं, तो फिर दिन भर आपके साथ-साथ उनका मूड भी ठीक बना रह अगर हम किसी की तारीफ में कुछ बाते करते हैं, तो ये बात काफी लंबे अर्से तक याद रहती है, और इससे आपके और उस इंसान के रिष्टे को और भी जादा मजबूती मिलती है, उधारण के तौर पर अगर आप किसी से पहली बार मिल रहे हैं, तो आपको ये नही पता कि उनसे बात कैसे करें, या किस विशय में करें, तो सबसे पहले तो आपको इस इंसान को ध्यान से देखने के बाद, उनकी किसी खास चीज या काम की तारीफ करनी चाहिए, ऐसा करने से वो इंसान ना सिर्फ आपके साथ सहच महसूस करने लगता है, बलकि आपको पसं किसी को उनकी खामिया बतानी हो, या फिर जब हमें किसी की आलोचना करनी हो, तो इस उसूल से हम ये सीखते हैं कि जब कभी हमें ऐसा करना होता है, तो ये बात हमेशा याद रखिए कि किसी भी इंसान की आलोचना करने से पहले उनकी तारीफ करना जरूरी है, उस इंसान को पहले ये बताईए कि उसकी खूबिया क्या है तो ऐसा करने से वो इंसान कम बुरा मानता है अगर हम किसी की बुराई या उसकी खामिया सीधे-सीधे बताते हैं तो ऐसे में उसका बुरा माननी की संभावना बढ़ जाती है मसलन जॉन अपने स्टील की कमपनीज में से एक के पास से गुजर रहे थे और तभी उन्होंने वहाँ पर कुछ मजदूरों को नो स्मोकिंग बोर्ड के ठीक नीचे धुम्रपान करते हुए देखा लेकिन जॉन ने उन्हें सीधे-सीधे डाटने के बज़ जाए उन मजदूरों को एक-एक सिगार पकड़ा दी और कहा मुझे अच्छा लगेगा कि अगर आप सब ये सिगार पिये लेकिन बाहर जाकर उन मजदूरों को समझ आ गया था कि उनकी गलती क्या थी भाई ऐसे इंसान को आखिर कौन नहीं पसंद करेगा तो आगे है तीसरा उसूल सीधे-सीधे आदेश देने से बहतर है कि सवाल पूछे जाए अगर वाकई में हम चाहते हैं कि अपनी एक अलग पहचान बनाए और लोगों के बीच ये है कि हम किसी को सीधे आदेश देने से बहतर उनसे सवाल कर सकते हैं जैसे कि इस उधारन में एक बार एक छोटी सी फैक्टरी के मैनेजर को इस बात की चिंता सता रही थी कि वो और उनकी फैक्टरी में काम करने वाले करमचारी वक्त पर अपने ग्राहक के ओर्डर already को पूरा कैसे करेंगे तो ऐसे नाज़क वक्त पर उस मैनेजर ने अपने करमचारी को जादा मेहनत के साथ काम करने का आदेश देने की बजाए सभी करमचारी को बुलाया और उनसे मीटिंग की और सभी से कुछ सवाल किये जिसके बाद जो परिणाम सामने आया वो वाकई काबिले तारीफ था मैनेजर ने करमचारियों से सवाल किया हम इस ओर्डर को किस तरीके से सभाल सकते हैं इसके बाद मैनेजर ने कुछ और सवाल किये, जैसे कि क्या कोई कुछ सुझाव दे सकता है कि इस order को कैसे पूरा किया जा सकता है, क्या कोई तरीका है जिससे कि हम समय को manage करके order को पूरा करें, तो अब एक के बाद एक सभी करमचारियों से अलग-अलग तरे के सुझाव आने और सभी का रवया हम मिलकर ये पूरा कर सकते हैं, बस कुछ इस तरीके से बदल गया था, और हुआ भी कुछ ऐसा ही, order को समय पर पूरा कर लिया गया, तो अब इसमें समझने वाली बात ये है कि अगर manager ने शुरुआत में ही अपने करमचारियों को आदेश दिया होता, कि क तरीके से आप इस उसूल को अपनाते हुए लीडर बनने की एक एहम खासियत को अपने अंदर पैदा कर सकते हैं, आगे है पांचवा उसूल, दूसरों का आत्म सम्मान बढ़ाना, अगर कोई इनसान कभी अपनी ही नजरों से गिर जाता है, तो ये उस इनसान के लिए सबस उसके बारे में क्या सूचता है, बलकि हर इनसान के लिए ये ज़ादा जरूरी है कि वो खुद अपने बारे में क्या सूचता है, मसलन एक दस साल के बच्चे को गाने का शौक था, लेकिन उसकी अध्यापक ने ये कहकर के उसे डी मोटिवेट किया कि उसे गाना नहीं गान जिसका नाम था एन्रिको कारुसो, आगे है छटा उसूल, एक छोटा सा सुधार भी तारीफ का हकतार है, इस उसूल को असल जिन्दिगी में ढालने से आप किसी इनसान को सिर्फ सुधार ही नहीं सकते, बलकि उस इनसान को पूरी तरीके से बदल सकते हैं, उस इनसान का और भी जादा सुधार में मदद करता है, एक बात समझना बहुत जरूरी है कि आलोचना यानि की क्रिटिसिजम से जादा लोग अपनी सरहना से प्रभावित होते हैं, क्योंकि उनमें वो विश्वास जगाता है कि वो वाकई में ऐसा कर सकते हैं, टॉमी नाम के स्कूल के चारती विद्यारती को इस उसूल की मदद से 4th grade की अध्या पिका श्रीमती हौपिसकन ने सुधारा, कक्षा के पहले ही दिन श्रीमती हौपिसकन ने सभी बच्चों की तारीफ की और जैसी टॉमी की बारी आई, श्रीमती हौपिसकन ने टॉमी से कहा, टॉमी तुम एक पै आठवा उसूल, लोगों को प्रोचसाहित करें, उन्हें प्रेरित करें, अगर आप किसी से सीधा-सीधा ये कहते हैं कि उन्हें काम करने की क्षमता नहीं है और ना ही आपको उन पर भरोसा है, तो आप उस इंसान में कभी भी सुधार नहीं देखेंगे, क्योंकि आप खु मजबूर हो जाएगा कि वाकई में उसमें कुछ काबिलियत है, और दूसरा वो पूरी कोशिश में जुड़ जाएगा कि वो आपको निराश न करें, स्टोर के मालिक श्रीमान गोंस ने ये बताया कि उनके स्टोर में कैसा ही करमचारी था, जो कभी भी प्राइस टेगिंग का सूपरवाइजर बना दिया, अब भले ही आपको बचकाना लगे, लेकिन उस करमचारी ने उसके बाद जबरदस्त सुधार दिखाया, और अपनी जम्मेदारियों को बखू भी निभाया भी, तो देखाना आपने की किस तरीके से किसी को प्रेवित करने का ये एक कारगर तरीका है, जिससे आपकी भीतर लीडर्शिप का गुण और भी जादा निखरकर सामने आता है, ध्यान रहे, कोई भी व्यक्ति जब आपके कहे हुए काम को करे, तो खुश होकर करे और पूरे मन से करे, अगर आपको किसी से कोई काम करवाना है, तो आप अपने काम को पहले उसकी मर्जी से करवाए, और ध्यान रखी कि उसे ये काम करने में खुशी हो, इस किताब के लिए खक टेल कारनी की खुद इस बात को मानते है, एक बयान में उन्होंने कहा था, कि इस बात में दो राय नहीं है कि इनसान सही अप्रोच और सही नियत से अपने आसपास की लो तो दोस्तों ये मानना एक हद तक गलत होगा कि इन सभी उसूलों और अप्रोच को आजमाने के बाद आपको वही परिणाम मिलेगा जिसकी आप कामना करते हैं, क्योंकि आप ये कभी माप नहीं सकते कि कौन इनसान किस तरीके का बरताव करेगा, क्योंकि हर इनसान अपने आप में अलग है, लेकिन जादतर लोगों के अनुभवों को ध्यान में रख कर ये कहना भी गलत नहीं होगा कि आप इन सभी उसूलों और अपनी इस अप्रोच से लोगों के हाव भाव में बदलाव ला सकते हैं, अगर आप इन सभी उसूलों का प्रयोग करने में 10 प्रती लीडर बन सकते हैं,